कहते हैं कि जब एक दर्वाजा खुलता है तो सिर्फ एक ही दर्वाजा नहीं खुलता आज से कुछ 25 साल पहले जब इंडिया ने अपने एकॉनमी को दुनिया के लिए खुला तब खुली हमारी पहली प्रांच उस दिन इंडिया ने अपना एक नया खाता खुला और खुलने लगे तरक्की के सैकड़ों रास्ते छोटे छोटे गाउं में स्कूल खुले उचे उचे पहाड़ों में एटियम खुले छुप छुप के पैसे बचाने वाले महिलाओं के लिए केवल महिलाओं से भरे ब्रांच खुले बुजर्गों के लिए पैंक का दर्वाजा सीधा घर में खुला और जवानों के लिए देश के हर कोने में नदी के उपर भी रास्ता खुला जमी के नीचे भी रास्ता खुला और नए पैसों से भरा हुआ वही पुराना पर्स खुला बेजोय लक्षमी जी सरपंच बने तो पूरे गाउं की आँखें खुले संगीता जी की चूडियों की नई दुकान खुले शिभी जी की कमपनी के साथ साथ उनके गाउं की किस्मत खुली और शेजवाल जी ने अपने नए घर में महमानों का खुल के स्वागत किया 25 साल पहले जो खुली वो सिर्फ एक ब्रांच नहीं थी वो थी एक ऐसी शुरुआत जिसने नजाने कितनों को खुल के मुस्कुराने की वज़य थी और कितनों को उड़ने के लिए खुला आस्मा इन 25 सालों के लिए हम आप सब का दिल खोल के धन्यवाद करता है